फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज मैं सिखाने वाली हूँ, आप ही की रिक्वेस्ट पे लाई हूँ मैं छोटे साइज़ का बैंगल के लिए पाउच। ये स्पेशली मैंने बैंगल के लिए बनाया है। तो देखिए आपको कट किस तरीके से करना है। बैंगल रखनी है और साइड में आपको मार्जिन छोड़ते हुए एक छोटा सा सर्कल कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब इस साइज़ का देखिए मैंने एक बीच में राइस बैग का पीस रखा है, आप चाहे तो फॉर्म शीट ले सकते हैं और एक लाइनिंग का पीस रखा है। अब इसके चारों तरफ़ सिलाई लगा के हम इसे रेडी कर लेंगे। तो देखिए चारों तरफ़ सिलाई लगा ली मैंने, इस तरीके से हमारे पास रेडी हो गया। अब हमें क्या करना है, एक तरफ़ से हमें लेते हुए पूरा इसका राउंड को नाप लेना है। तो इस तरीके से पूरा राउंड में हम इसे नाप लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। बिल्कुल आराम आराम से आपको नापना है और जितना भी आए उसमें थोड़ा सा स्टिचिंग मार्जिन ऐड करना है वन इंच का। और हमें एक स्ट्रिप कट करनी है। देखिए इस तरीके से बीच में राइस बैग और नीचे कपड़ा। ये आपके सामने नापा था ट्वेल्व इंच तो मैंने ये थर्टीन इंच लिया है क्योंकि हाफ़ हाफ़ इंच दोनों तरफ़ से स्टिचिंग में चला जाएगा। इसे भी मैं क्विल्ट करके रेडी कर लूँगी सिलाई लगा के। तो आपको भी देखिए इसी तरीके से करना है। अब हमें क्या करना है? सेम साइज़ का मैंने एक पीस और लिया है लाइनिंग के लिए। हाफ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है आपको इस तरीके से और पहले हम इसे ही रेडी करते हैं। तो इसे आपको क्या करना है, देखिए साइडों से इस तरीके से फोल्ड करते हुए दोनों तरफ़ आपको सिलाई लगानी है, इस तरफ़ भी और इस तरफ़ भी। तो देखिए दोनों तरफ़ मैंने सिलाई लगा ली जस्ट फोल्ड करके। अब जैसे हम नेफा मोड़ते हैं उसी तरीके से डोरी डालने के लिए हमें इसे मोड़ लेना है। देखिए थोड़ा सा फोल्ड किया, फिर उसके बाद एक और फोल्ड किया और हम इस पर पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। तो इसमें हम बाद में डोरी डालेंगे। तो मैं पूरे पे सिलाई लगा के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली। अब हम इसे इसके साथ जॉइन करेंगे। तो ऐसे रखना है और लंबाई में सिलाई लगानी है। तो ये दोनों पीसेस हमारे आपस में अटैच हो जाएँगे। अब हमें क्या करना है, इसे इस तरीके से फोल्ड करना है और यहाँ पे हमें पूरे पे सिलाई लगानी है लंबाई में। ये देखिए, इस तरीके से मैंने सिलाई लगा ली। अब हमें इसे रफ एजिस को फिनिश करना है पट्टी से। तो जहाँ पे नेफा मोड़ा है, उसके नीचे से आपको इस पट्टी को लगाना है। जो हमने डोरी के लिए बनाया है, उसके नीचे से। ये देखिए इस तरीके से। ये हमारा रेडी हो गया। अब हम बेस ज्वाइन करेंगे। तो आप इसे सीधा कर लीजिए। सीधी तरफ़ को टर्न कर लिया मैंने। और जो हमने छोटा सा राउंड बनाया था, उसके साथ हम इसे अटैच करेंगे। तो ये लेना है राउंड और इस पर हम लगाना शुरू करेंगे। देखिए इस तरीके से। जहाँ से जोड़ वाली साइड है, इस तरीके से रखते हुए पूरे राउंड पे आपको सिलाई लगा लेनी है।
तो देखिए पूरे राउंड पे सिलाई लगा ली, अब इस पूरे राउंड को हम पाइपिंग से फिनिश कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से पूरे राउंड को हमें पाइपिंग से फिनिश करना है। ये देखिए तो एक तरफ़ से लगा लिया, अब दूसरी तरफ़ को पाइपिंग को आपको पलटना है और जैसे हम नॉर्मल पाइपिंग लगाते हैं वैसे ही लगानी है। दूसरी तरफ़ को फोल्ड करते हुए हम इसे सिलाई से फिनिश कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से अंदर की तरफ़ को फोल्ड करना है तो पतली सी हमारी पाइपिंग बन जाएगी। चारों तरफ़ हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, चारों तरफ़ मैंने सिलाई लगा ली तो नीचे से हमारा फिनिश हो गया। अब ये जितना भी कपड़ा है इसे पूरा अंदर की तरफ़ को डाल देना है आपको और इस तरीके से फोल्ड करते हुए देखिए पूरा अंदर डाल दिया और हम यहाँ पे इसके पूरे पे राउंड पे सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए मैंने पूरे राउंड पे सिलाई लगा ली। अब हमें इसमें डोरी डालनी है। तो अंदर जो कपड़ा अंदर की तरफ़ है इसे हम बाहर निकालेंगे और जो हमने डोरी डालने के लिए बनाया हुआ था यहाँ पे सेफ्टी पिन से हम यहाँ पे डोरी डाल लेंगे। तो डोरी आप खुद भी बना सकते हैं, मार्केट की भी यूज़ कर सकते हैं। अब सेम साइज़ के बेस का मैंने कार्डबोर्ड कट किया है, उसे आपको नीचे की तरफ़ रखना है। ये देखिए तो इससे हमारा बेस बिल्कुल स्टिफ हो जाएगा। अब इस तरीके से कई बार हमारे पास हैवी बैंगल्स होती हैं, बैंगल्स का सेट होता है जो आप रखना चाहते हैं, वो आप इस तरीके के पाउचेज़ में स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये स्पेशली मैंने छोटी छोटी बैंगल्स, छोटा सा पाउच बनाया है बैंगल्स के लिए। आप चाहें तो इसकी हाइट बड़ी करना चाहें तो बड़ी भी कर सकते हैं और जितनी बैंगल्स रखनी है उसके हिसाब से इस पाउच के साइज़ को एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए, और बेस भी बिल्कुल स्टिफ है क्योंकि राउंड हमने एक कार्डबोर्ड रखा है तो बैंगल्स बिल्कुल भी आपकी ख़राब नहीं होंगी। बहुत अच्छे से आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो बहुत ही छोटे से कपड़े के टुकड़े से बन गया देखिए। तो ब्लाउज़ के कई बार देखिए इस तरीके से सुंदर से पीसेस हमारे पास बच जाते हैं, तो उन्हें फेंकने की बजाय देखिए इस तरीके से आप बैंगल्स के लिए एक बहुत प्यारा सा पाउच बना सकते हैं। तो बनाने में भी बहुत आसान है और मार्केट से कुछ भी खरीदने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें हमें घर पे ही मिल जाती हैं। और देखिए प्यार प्यारा सा क्यूट सा हमारा ये बैंगल्स के लिए बैग बिल्कुल रेडी हो गया है। मैंने बड़े साइज़ का बनाया था तो किसी ने कमेंट किया था, तो इसीलिए मैं आपकी रिक्वेस्ट पे ये छोटे साइज़ का बिल्कुल बैंगल के साइज़ का मैंने इस तरीके से बनाया है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.